कहीं कहीं तो लड़के भी अच्छे से एजुकेशन नहीं ले पा रहे हैं और लड़कियों की तो हालत वैसे ही काफ़ी बहुत अच्छी नहीं है। हाँ मेरी कोशिश यही है कि मेरा फ़र्स्ट अटैम्प्ट ही मेरा लास्ट अटैम्प्ट हो, मुझे बार बार अटैम्प्ट्स नहीं देने पड़े।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shivam Divakar, आप देख रहे हैं Shivam Divakar यूट्यूब चैनल। आज हम तान्या पीजी में मौजूद हैं और ये गर्ल्स पीजी है क्योंकि बहुत सारी जो लड़कियां हैं वो हमें कमेंट करती हैं कि शिवम भैया हम भी mukherjee nagar जाने वाले हैं, तो कोई गर्ल्स पीजी बता दीजिए, उसमें स्टूडेंट कैसे रहते हैं और कैसे पढ़ाई करते हैं, वो सारी चीज़ें आज आपको वीडियो में दिखाने वाले हैं और बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आपका नाम क्या है और आप कहाँ से हैं और इस पीजी में कब आए?
मेरा नाम कृतिका पाठक है और मैं कानपुर से हूँ, उत्तर प्रदेश का शहर है जो कि। और इस पीजी में मैं सितंबर में आ गई थी।
तो ये बताइए, आपको कानपुर से दिल्ली के mukherjee nagar में क्यों आना पड़ा? क्या वहाँ पे कोचिंग का इशू था या फिर वहाँ पे स्टडी मटेरियल नहीं मिल पा रहा था? अच्छा,
कोचिंग का इशू तो नहीं कह सकते क्योंकि एक दो इंस्टीट्यूट हैं वहाँ पे भी जो बहुत अच्छे हैं। स्पेशली देखा जाए तो वो पीसीएस के लिए हैं, स्टेट सर्विसेज के लिए बेस्ट हैं। बट मेरा जो गोल था वो यूपीएससी था, तो उस पर्पज़ से देखें तो बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट नहीं है और यही रीज़न था कि मुझे यहाँ दिल्ली आना पड़ा।
आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई है या फिर अभी चल रही है?
आ, मेरी ग्रेजुएशन हो गई है और मैं मास्टर्स कर रही हूँ C S J M university Kanpur.
कहाँ से? जब हम यूपीएससी की तैयारी करते हैं तो एक तो ऑप्शनल सब्जेक्ट का होना ज़रूरी है और ग्रेजुएशन का। तो ग्रेजुएशन आपकी हो गई है, ऑप्शनल क्या है और ये आपने किस आधार पर सिलेक्ट किया है? क्योंकि स्टूडेंट के सामने बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं जब वो सिलेक्ट करते हैं, तब कैसे करें और कौन सा करें।
आ, मेरा ऑप्शनल हिस्ट्री है और एक्चुअली मैंने हिंदी मीडियम से मैं प्रिपरेशन कर रही हूँ और हिस्ट्री का जो है वो स्कोप थोड़ा अच्छा है अकॉर्डिंग टू हिंदी मीडियम। और ग्रेजुएशन में मेरा सब्जेक्ट भी रहा है हिस्ट्री और मेरा इंटरेस्टेड, मुझे बहुत ही इंटरेस्टेड भी लगता है हिस्ट्री, इसलिए मैंने ये सब्जेक्ट लिया। और बाकी स्कोरिंग भी है, सबसे प्लस पॉइंट यही है कि ये स्कोरिंग है, तो हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें प्रॉब्लम नहीं होती है मुझे, इसलिए मैंने हिस्ट्री लिया है।
यहाँ आकर के आपने कोई कोचिंग ज्वाइन किया है या ओनली सेल्फ स्टडी करते हैं आप?
मैंने कोचिंग ज्वाइन किया है, दृष्टि इंस्टीट्यूट।
कौन सा? क्या इस पीजी में आपको कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं होती तान्या पीजी में? और इसका आप रेंट कितना देते हैं एक महीने का?
इसका रेंट है वैसे साढ़े आठ हज़ार है रेंट, लेकिन आ, सारी सुविधाएं मुझे यहाँ जो मिल रही हैं और सबसे बेस्ट चीज़ है पढ़ाई का जो माहौल होना चाहिए वो मुझे मिल रहा है, क्योंकि कोई शोर शराबा नहीं है यहाँ और मतलब कोई एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करता है कि पढ़ाई में कोई डिस्टर्बेंस हो रहा हो। और खाना भी बहुत अच्छा देते हैं, सादा जो एक स्टूडेंट के लिए बेस्ट होता है सादा खाना।
और सादा खाना देते हैं, बाकी सारी फैसिलिटीज़ हैं। कोई दिक्कत होती है तो हम ओनर को बोल देते हैं, भैया तुरंत हेल्प करते हैं, तो बहुत ही अच्छा पीजी है।
क्या बिजली का जो होता है वो हमें अलग से पे करना पड़ता है?
जी, बिजली का आपका जो भी आता है बिल वो अलग से पे करना।
और जो पीजी के ओनर उनका बिहेवियर क्या था? जैसे आपकी अगर पंखा नहीं चल रहा या लाइट नहीं चल रही, आपने कॉल किया तो क्या वो उसे सही करवाते हैं तुरंत या नहीं?
अ, मैंने तो ऐसा कई बार मतलब कुछ मुझे जो भी दिक्कत होती है मैं तुरंत फ़ोन करती हूँ, भैया तुरंत ही आगे कर देते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, तुरंत ही सुनते हैं वो तो।
ये शेयरिंग रूम है आपका?
हाँ, शेयरिंग रूम है और मेरी रूममेट है एक।
ओके, वो अभी कहाँ गई हैं?
वो एक्चुअली दिवाली स्टार्ट हो गई है तो फेस्टिवल है तो अपने घर गई हुई है।
आप क्यों नहीं गए?
अ, मुझे भी जाना है, एक दो दिन में मैं भी चली जाऊंगी। अभी मेरी कोचिंग चल रही है और दो तारीख तक कोचिंग है मेरी, तो कोचिंग के बाद।
ये बताइए आपके पारिवारिक बैकग्राउंड कैसा है?
अ, मेरे फादर यूपी पुलिस में इंस्पेक्टर हैं और पारिवारिक बैकग्राउंड मैंने स्टार्टिंग से मतलब ऐसा ही माहौल देखा है पुलिस वुलिस वाला, और शायद वही एक मेरे लिए पॉइंट था कि मैंने यूपीएससी चुना, क्योंकि मैंने बचपन से वैसा माहौल देखा और मेरे रिलेटिव्स में बहुत से ऐसे हैं जो आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, पीसीएस ऑफिसर्स बहुत से हैं, तो उनसे ही मुझे एक प्रेरणा मिली है ये ज्वाइन करने का।
यहाँ पे आप अभी कितने घंटे अगर देखा जाए तो सेल्फ स्टडी करते हैं, खुद से पढ़ते हैं?
अ, वैसे अभी देखूं तो मेरा एक पर्टिकुलर शेड्यूल नहीं बना है, बट फिर भी चार से पाँच घंटे मेरी सेल्फ स्टडी हो जाती है।
क्या आप लाइब्रेरी भी जाते हैं लाइब्रेरी में पढ़ने के लिए?
नहीं, अभी लाइब्रेरी मैंने ज्वाइन नहीं की है क्योंकि कोचिंग और सेल्फ स्टडी काफ़ी हो जाता है, तो मुझे अभी ज़रूरत नहीं महसूस हो रही है।
आज आप माता पिता को क्या कहना चाहेंगे, पापा जी को और मम्मी जी को क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि वो हमें पाल पोस के इतना बड़ा करते हैं, फिर हम उनसे थोड़ा दूर आ जाते हैं तैयारी करने के लिए, तो कभी याद नहीं आती है क्या? उनको क्या कहना चाहेंगे?
आ, सबसे ज़्यादा याद उन्हीं की आती है और एक्चुअली सबसे ज़्यादा मिस करती हूँ तो मैं अपने पापा को करती हूँ, क्योंकि वो पापा मेरे बाद में हैं, पहले मेरे बेस्ट फ्रेंड हैं। और यही कहना चाहेंगे कि जिस भरोसे के साथ उन्होंने मुझे यहाँ भेजा है, मैं उनकी उम्मीदों पे खरी उतरूँ, ये कोशिश मेरी हमेशा रहेगी कि मैं डिस्ट्रैक्ट नहीं हूँ, यूपीएससी सोच के आई हूँ तो मैं यूपीएससी में सेलेक्ट होकर यहाँ से जाऊँ, बस यही उनको बोलना चाहूँगी।
और उसके लिए आप कंटिन्यू मेहनत भी कर रहे हैं।
हाँ जी, उसके लिए कंटिन्यू मेहनत कर रहे हैं।
ये बताइए आप आईपीएस बनेंगे या फिर आईएएस बनेंगे, और आपको ऐसा क्यों लगता है कि मुझे एक आईएएस या फिर आईपीएस बनना चाहिए? क्या वो कमियां हैं जिनको आप सुधारेंगे?
हाँ, वैसे तो आईएएस हो या आईपीएस हो, दोनों ही अपने आप में बेस्ट हैं, बट मैं ज़्यादा वैल्यू देती हूँ आईपीएस को, क्योंकि मैंने अपने पापा को वर्दी में देखा है और उनकी वर्दी ही मुझे मोटिवेट करती है। तो आईपीएस मैं ज़्यादा कहना चाहूँगी कि मुझे आईपीएस ज़्यादा पसंद है। और आईपीएस बनने के कई रीज़न्स हैं कि मैं पहली बात तो मैं जो एजुकेशन है उस सिस्टम को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत से ऐसे गाँव के एरियाज़ हैं, बहुत से ऐसी जगह है जहाँ आज भी अच्छी एजुकेशन नहीं है। कहीं कहीं तो लड़के भी अच्छे से एजुकेशन नहीं ले पा रहे हैं और लड़कियों की तो हालत वैसे ही काफ़ी बहुत अच्छी नहीं है। तो एजुकेशन पे ध्यान देना है और कह सकते हैं कि इक्वलिटी भी देखनी है मुझे, क्योंकि आज हम, मैं अपने शहर से यहाँ भी निकल के आई हूँ तो मैंने कुछ लोगों के मन में ये देखा है, लड़कों को स्पेशली ऐसा लगता है कि लड़कियों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। क्यों ऐसा लगता है मुझे नहीं पता, लेकिन दोनों में इक्वलिटी ज़रूरी है। तो ये दो तीन चीज़ें हैं मुझे जिस पे थोड़ा सा ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है और वुमेन एम्पावरमेंट हो गया, ये सब ऐसे हैं।
एक चीज़ मैं आपसे पूछने वाला था, आपने पहले से ही बता दिया, कहीं ना कहीं आज भी हमारे सोसाइटी में देखा जाए ना तो ज़्यादातर लोग तो अब कहीं ना कहीं अपनी लड़कियों को पढ़ाते हैं, बाहर भेज भी देते हैं, लेकिन कुछ लोग आज भी ऐसे हैं जो कहते हैं नहीं, अगर कोई उनकी लड़की बाहर जाना चाहती है, जैसे मुखर्जी नगर हो गया, इलाहाबाद हो गया, बाहर स्टडी करने के लिए जाती है, वो कहती हैं तो बहुत सारे परिवार आज के टाइम में भी उनको भेजते नहीं हैं।
जी।
तो उनको क्या कहना चाहोगे आप उन लोगों को?
देखिए, हर फैमिली की अपनी अपनी सिचुएशन है, किसी की कुछ सिचुएशन है, हम सबको कुछ नहीं कह सकते। किसी का पारिवारिक बैकग्राउंड ऐसा है कि बहुत ही गांव से है और बहुत पढ़ा लिखा नहीं है, तो उनके यहाँ ऐसा नहीं है कि हमारी लड़कियाँ बाहर जाके पढ़ें। मैं भी एक लड़की हूँ, अपने घर से निकल के आई हूँ और मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक रीज़न है सोसाइटी, वो ऐसा ज़रूर करती है कि अरे बेटी को बाहर पढ़ने भेज रहे हो वो, और स्पेशली दिल्ली के लिए तो ऐसा कहा जाता है कि लड़कियों के लिए सेफ़ नहीं है। लेकिन माँ बाप को और ख़ुद उस बच्चे को अगर भरोसा खुद पे है और माँ बाप को भरोसा अपनी बेटी पे है, तो मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत होनी चाहिए।
ओके, आपने अपने कुछ नोट्स वगैरह बनाए और अभी आप कौन कौन सी जो किताबें हैं उनको पूरा पढ़ चुके हैं? यहाँ हम देख पा रहे हैं तो एक किताब रखी भी हुई है।
नोट्स मैं बना रही हूँ और बुक्स मैं इंस्टीट्यूट का फॉलो कर रही हूँ, एन सी आर टीज़ मैंने पढ़ ली हैं और बाकी अब साथ में जो मुझे पढ़ना पड़ेगा वो अलग से। और बाकी ये आप देख रहे हैं पॉलिटी की लक्ष्मीकांत, जो कि बहुत फेमस बुक है और हर यूपीएससी का जो बच्चा है वो इसे ज़रूर पढ़ता है, मुझे ऐसा लगता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि पढ़ना चाहिए, लेकिन हाँ मोस्टली बच्चे इसे ज़रूर पढ़ते हैं। बाकी मैं दृष्टि की ही बुक्स फॉलो कर रही हूँ।
जो स्टूडेंट यहाँ आना चाहते हैं उनको आज आप क्या कहना चाहेंगे?
यही कहना चाहूँगी कि अगर उड़ान भरनी है तो अपने पिंजड़े से निकलना पड़ेगा, अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा अगर कुछ बनना है। और मेरे पापा तो हमेशा एक चीज़ कहते हैं कि स्टूडेंट लाइफ कोई लाइफ नहीं होती, वो एक तपस्या होती है। तो अगर इस तपस्या को करना है तो कुछ अपने परिवार, अपने सुख को छोड़ के यहाँ आना पड़ेगा। आइए, पढ़ाई करिए और अपने सपने पूरे करिए।
दृष्टि को आपने कब ज्वाइन किया था?
दृष्टि को मैंने ज्वाइन किया है ट्वेंटी नाइन सितंबर को।
तो अभी आपकी उसमें ऑफलाइन क्लास चल रही है?
हाँ जी, ऑफलाइन क्लासेस चल रही हैं।
कितने घंटे की होती है उसमें?
ढाई घंटे की क्लासेस होती हैं।
ओके, आपके कुछ नोट्स हैं वो आप दिखाना चाहेंगे किस तरीके से बनाए बनाए हैं? ये कौन से सब्जेक्ट के हैं आपके?
ये हिस्ट्री के नोट्स हैं। अभी जीएस की क्लासेस चल रही हैं जिसमें मुझे हिस्ट्री पढ़ाई जा रही है अभी। तो ये मेरे हिस्ट्री के नोट्स हैं जो क्लास में बनवाए जाते हैं और मेरे कुछ मैप अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं जो कि मुझे गूगल से निकाल करके अभी बनाने हैं। और ये मेरे नोट्स हैं और नोट्स काफ़ी अच्छे बनवाए जाते हैं।
ये आपने यहाँ पे एक चित्र भी बनाया हुआ है, मानचित्र।
जी। ये मौर्य साम्राज्य जो था ये उसका मैप है।
आपकी राइटिंग तो काफ़ी अच्छी है, लग रहा है आप लंबे टाइम से प्रैक्टिस कर रहे हैं लिखने की।
थैंक यू. हाँ, लंबे टाइम से प्रैक्टिस कर रही हूँ। कोचिंग तो अभी ज्वाइन की है, लेकिन उसके पीछे की जो रणनीति होती है वो बहुत पुरानी है। तो ये मेरे नोट्स हैं।
और दिखाइए, और दूसरे सब्जेक्ट के भी बनाए क्या आपने? डायग्राम भी अच्छे अच्छे बना रखे हैं, मानचित्र।
जी, अभी एक्चुअली सिर्फ हिस्ट्री ही पढ़ाया गया है, तो अभी सिर्फ इसके ही नोट्स बने। एक्चुअली ये मेरे मैप अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं। तो
ओके, तो दोस्तों इस तरीके से थे मैम के नोट्स जो हमने आपको दिखा दिए हैं।
मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट होगा।
हाँ तो दोस्तों हम तान्या पीजी में मौजूद थे। अगर आपको पीजी के जो ओनर हैं उनसे बात करनी है तो नंबर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे, आप उन पे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, पीजी के बारे में पता कर सकते हैं, यहाँ पर आके देख भी सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, बिजली का बिल आपका अलग से आपको पे करना पड़ता है और ये आपका फर्स्ट अटैम्प्ट होगा,
हाँ जी, मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट होगा।
उसके लिए आप पूरी जी जान से मेहनत कर रहे हैं।
हाँ, मेरी कोशिश यही है कि मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट ही मेरा लास्ट अटेम्प्ट हो, मुझे बार बार अटेम्प्ट्स नहीं देने पड़े, ये मेरी कोशिश रहेगी।
आपका भाई भी है कोई?
जी, मेरे दो भाई हैं।
क्या नाम है उनका और वो क्या करते हैं अभी?
एक बड़े भैया हैं, उनका नाम प्रभात पाठक है और वो एलएलबी कर रहे हैं। और एक छोटा भाई है, वो ट्वेल्थ में है, उसका नाम आदित्य पाठक है।
और माता जी का नाम क्या है?
मम्मी का नाम है मिसेस मनीषा पाठक। और वो हाउस
मम्मी को स्पेशल कुछ कहना चाहेंगे?
स्पेशल यही कहना चाहेंगे कि घर में थे तो उनसे बहुत लड़ते थे, सबसे ज़्यादा मेरी लड़ाई मम्मी से ही होती थी, लेकिन यहाँ आने के बाद उनके हाथों का खाना, बहुत खाने का बहुत ध्यान देती थी और छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देती थी। मैं कभी पढ़ने बैठ जाऊँ तो मुझे डिस्टर्ब नहीं करती थी कि नहीं उठो काम करो, मैं एक लड़की हूँ जैसा कि। तो बस यही कहना चाहूँगी कि थैंक यू फॉर एवरीथिंग कि कहीं ना कहीं वो भी समाज से लड़ी हैं मुझे यहाँ तक भेजने के लिए। और मैं भी ऐसी फैमिली से बिलोंग करती हूँ जो गांव से जुड़ी हुई है, तो उन लोगों ने कहीं ना कहीं ऑब्जेक्शन किया था।
दोस्तों मैं आपको रूम और दिखा देता हूँ, क्योंकि रूम के बारे में आप लोग बहुत ज़्यादा पूछते हो कि शिवम भाई रूम भी दिखा दिया करो। तो दोस्तों आप देखेंगे ये वही पीजी है जिसमें अभी मैंने मैम से पूछा था। इधर आप देखेंगे तो इतना स्पेस है और यहाँ पे एक इनको रैक और टेबल मिला हुआ है जो कि पीजी से ही। और रूम की कंडीशन देखेंगे तो आप काफ़ी अच्छी है, ठीक है। ये शेयरिंग रूम है, यहाँ पे दो बेड रखे हुए हैं, ठीक है। और इधर आप देखेंगे तो ये कलाम साहब का पोस्टर है, उसके बाद में ये जो हमारे देवी देवता होते हैं इनका तो हमारे घर में अक्सर दिख ही जाता है। आप इधर देखेंगे तो यहाँ पे आपको अलमीरा टाइप के कवर्ड मिल जाते हैं जिसमें आप जो है ना अपना सामान जो भी है वो आप रख सकते हैं। और इधर का भी काफ़ी स्पेस है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप देखेंगे तो मैप वगैरह लगे हुए हैं और एक टेबल और दो चेयर और रैक इधर भी है। तो दोस्तों इस पीजी में आपको कुल मिला के कोई दिक्कत नहीं होने की है। अगर आपको भी यहाँ रहना है या फिर आप देखना चाहते हैं तो जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाए गए हैं आप उन पर डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, ओनर से बात कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।